हेलो एवरीवन, राधे राधे। कैसे हैं सब? हम उम्मीद करते हैं सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो जी आज सभी को मेरी तरफ से तीज की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज है हरियाली तीज और सावन का महीना चल रहा है, तो मेरी शुरुआत हो रही है मेरे गोपाल जी से और राधा रानी से। तो मैंने उनको आज नए वस्त्र पहनाए हैं और अच्छे से खूब श्रृंगार किया है। तो मैंने नहला दिया है और मैंने पहले खुद से नहाया, फिर भगवान जी की नहलाया। तो मेरी सुबह की जो स्टार्ट होती है, शुरुआत होती है सुबह की दिन की, तो जी ये भगवान जी की दिनचर्या से ही शुरू होती है। तो मेरी कुछ इस तरफ से है दिनचर्या आज की कि तीज का जो दिन है, तो आज का रूटीन आपके साथ थोड़ा सा शेयर करूँगी कि क्या-क्या काम मैंने किया है आज के दिन। तो आप देखिएगा ज़रूर, वीडियो पूरी देखिएगा। और ये नए मैं लेकर आई हूँ, दो तीन जोड़ा लेकर आई हूँ भगवान जी के। और आज साड़ी पहन ली है, हरी वाली चूड़ियाँ भी मैंने पहन ली हैं। हरी साड़ी तो नहीं थी, जो भी अवेलेबल होता है वो पहन लेते हैं, कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। तो ये नई थी और अब पूजा भी हो गई है और मैं थोड़ी देर पाठ करती हूँ तो वो भी हो गया। तो बस आप घर को ही कर लेते हैं थोड़ी सी क्लीनिंग, कमरे को समका लेते हैं। सुबह का टाइम है तो सभी लोग बस जाने वाले हैं, कुछ चले गए हैं, तो बच्चे तो चले गए हैं। आज तीज की छुट्टी थी तो फिर जाना था, तो मैंने मना कर दिया, विधि का मन नहीं था जाने का। तो मैं बेडशीट को चेंज कर देती हूँ, मैं जल्दी जल्दी चेंज कर देती हूँ। हफ्ते में बस मैं चेंज कर देती हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं गंदी हो या ना हो, लेकिन मुझे हफ्ते में बेडशीट को चेंज करना ही है। पिलो कवर भी डाल देते हैं अंदर। तो बस सब धुलें डाल लेते हैं चादर को, बाद में मशीन लगाएंगे तभी धुलेंगे। और जो इधर उधर सामान थोड़ा बिखरा हुआ है उसको भी। और मेरे बाल ना गीले हैं तो मैं पंखा में थोड़ा सा बालों को फैला रही हूँ, इसलिए जल्दी से सूख जाएं, फिर बांध के खाना पीना बनाना है मुझे। तो ये साड़ी ना कुछ इस टाइप से, और कलर काफ़ी सुंदर लग रहा था। और विधि शायद कर रही है कुछ रसोई में, और इस मैंने बेडशीट को बिछा दिया। तो बेडशीट कैसी लगी, तो ये तो पुरानी वाली है, आप लोगों ने पहले वीडियो में देख ही रखा होगा। और बाल तो इतने ज़्यादा झड़ रहे हैं, नीचे से पूरे बाल ज़रा भी हाथ लगाओ तो निकल जाते हैं।
पता ना क्यों आज इतने बाल, आजकल बहुत ज़्यादा बाल मेरे टूट रहे हैं। तो ये वाले झुमके पहन लिए हैं, आज थोड़ा सा तैयार हो गए हैं क्योंकि सावन का त्यौहार है और कोई भी त्यौहार आता है फेस्टिवल तो अच्छे से मनाते हैं और मनाना ही चाहिए सभी को। तो मैं तो खूब अच्छे से इंजॉय करती हूँ हर त्यौहार पे। तो बस ये तीज का त्यौहार तो बहुत अच्छा है, मेहंदी चूड़ी वगैरह और आपस में हम शाम को मिलते भी हैं। तो बस अब आ गए हैं किचन में, तो बालों को मैंने कंघी करके बांध लिया है थोड़ा सा, क्योंकि बालों की बहुत दिक्कत होती है खाने पीने में, बाल टूटते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा। और सबसे पहले मैं बनाऊंगी मीठी वाले जवे जो कि हमारे यहाँ बनते हैं तीज और मतलब रक्षाबंधन पे ये चीज़ें बनती है। तो मैं इंडक्शन पे बाहर बनाऊंगी, अंदर नहीं बनाऊंगी क्योंकि यहाँ बैठने से हवा लगती है और बातें भी करती रहती हूँ। तो मुझे बाहर बनाने का खाना बहुत ही अच्छा लगता है मतलब बैठ के। और आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को ये वाली वीडियो कैसी लगी। तो जी बस जब आप भून रहे हैं और अब मैं भून चुके हैं और दूध को कर लेती हूँ गरम। तो यहीं पे मैं बनाऊंगी और जो भी बनाऊंगी, ज़्यादा आज कुछ नहीं बनाने का मन नहीं है बच्चों का, ऐसे तला उला खाने का। तो देखते हैं क्या बनाएंगे। वैसे तो हारे थोड़ा बहुत बनाएंगे और घेवर वगैरह तो चलो बाज़ार से आ जाएगा। और फिर मैंने वहाँ पे जवे वगैरह बना के रख दिए, खाने की तैयारी रख करके रखी। तो फिर मैंने मलाई जमा रखी थी तो वो ही मैं चला रही हूँ जल्दी से फटाफट से घी निकाल के। फिर मैंने कहा चलो एक काम हो जाए तो ये भी ख़त्म कर देती हूँ फटाफट से। और <laughs> मेरा ना हाथ दुख रहा है तो मैं शोभित को बोल रही हूँ, शोभित हाँ थोड़ी देर, तो मैं हाथ से ही हमेशा हाथ से चलाती हूँ, है भी नहीं ग्राइंडर मेरे पास और फिर मुझे ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि मुझे हाथ से ही बहुत जल्दी से आ जाता है, टाइम नहीं लगता। वैसे ये मैंने तीन चार दिन पहले का मक्खन निकाला हुआ था और अब आ गया है तो इसमें ठंडा पानी डाल के फिर निकाल लेंगे, बस थोड़ा सा घुमाना है। तो देखो इतनी जल्दी से मक्खन आ भी गया और मतलब ठंडे पानी से ना और अच्छे से थोड़ा सा ना हो जाता है। तो बस अब निकाल लेते हैं। तो देखो छोटी सी रही है और फटाफट से मैंने घी चलाया और हो गया। तो मक्खन को निकाल लेते हैं। आज घी तो मुझे बनाऊंगी नहीं, खैर मक्खन निकाल के रख दूंगी। तो फिर सोमवार के दिन मुझे मक्खन से घी निकालना है तो मैं उसी दिन निकालूंगी।
तो काफ़ी सारा मक्खन और एकदम वाइट वाइट निकलता है तो बहुत अच्छा लगता है रोटी पे रख के खाने का मन होता है। और गर्मी में तो खैर ज़्यादा घी भी खाने का मन नहीं होता, तला चिकना, लेकिन हाँ सर्दी में बहुत ही अच्छा लगता है। और बस रख देते हैं फ्रिज में सबको जमा कर उठा करके सारी चीज़ों को। और सुबह में नहाने से पहले मेरे घर की जो सफाई है हो ही जाती है, झाड़ू पोंछा, बर्तन, डस्ट, किचन साफ़ करना, इधर उधर का जो भी छोटा मोटा सामान होता है मैं नहाने से पहले पूरा निपटा के तब नहा के पूजा करके फिर अपना खाने पीने की तैयारी करती हूँ। और छत पे बो रखा है मैंने पालक, तो मैं फटाफट से पालक को काट के लेकर आ गई हूँ और पालक के पकौड़े मतलब कि बनाने हैं, तो मुझे पालक के पकौड़े आज थोड़े से बना लेती हूँ। और नक्श को पसंद है आलू के, तो उसके लिए बनाऊँगी मैं आलू के पकौड़े और थोड़े से बनाऊँगी पालक के, क्योंकि ताज़ा ताज़ा पालक हो रहा था हाँ हरा हरा, तो बस मन हो गया कि चलो काट लेते हैं। एक थोड़ा सा और बचा है, एक दिन और हम अगर सब्ज़ी वगैरह बनाना चाहेंगे तो भी। और मैं यहाँ शोभित के साथ में बातें भी कर रही हूँ, कुछ ना कुछ शोभित बैठा हुआ है ना, तो उसके साथ में मैं बातें कर रही हूँ। और साइड में विधि नक्श बैठे हुए हैं। तो जी बस लाइट आ गई तो कपड़ों को भी अच्छे से धुल दिया, मशीन से निकाल के लेकर आ गई हूँ। तो फिर बस अच्छे से झाड़ झाड़ के कपड़ों को भी मैं सुखा देती हूँ। देखो काम तो होता ही है, और जब कुछ त्यौहार वगैरह होता है ना तो फिर काम थोड़ा सा और एक्स्ट्रा फैल जाता है, तो इस वजह से तो बस अभी खाना पीना सब हो गया था। और हम माँ बेटी ने थोड़ा सा अपना राधा रानी के साथ के चलो अब तीजें मनाते हैं और झूला झुलाते हैं, तो हमने दोनों ने फिर मिल कर के राधा रानी को अच्छे से झूला सजाया और फिर राधा रानी के साथ झूला झुलाई और तीज की मस्ती करी थोड़ी सी दोनों ने। और विधि को पहना दिया है एक हरे वाला इसका गाउन था तो वो विधि ने पहन लिया है। विधि को भी बहुत शौक़ है, हर चीज़ का बहुत शौक़ है मेरी बेटी को भी, और होना भी चाहिए। तो फिर यहाँ पे तीज जोड़ ली है शाम की, तो सब लोग खूब एंजॉय किया हमने, डांस वाइंस किया और खूब सारे बच्चे इकट्ठे हुए थे। तो हर साल ऐसा होता है कि हम तीज शाम के टाइम सब इकट्ठे हो जाते हैं तो अच्छा लगता है। तो आप लोगों के यहाँ कैसे मनाते हैं? तो हम तो बस शाम के टाइम सारे मिलजुल के अच्छे से, और यहाँ पे विधि ने फिर फूल वगैरह राधा रानी को बरसाए तो बहुत अच्छा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। राधे राधे, बाय बाय।